हलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी दोस्तोनम और आप देख रहे हैं NBT Life आज हम आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाले हैं जिससे आप तो जरूर परेशान रहते ही होंगे वेल हम बात करने वाले हैं आपकी गर्दन के बारे में गर्दन एक ऐसा हिस्सा होता है जिसे हम अकसर ही नजर अंदास कर देते हैं ऐसा कई बार होता है कि Face के comparison में गर्दन काली नजर आती है काली गर्दन देखने में काफी खराब लगती है यह आपकी personality पर negative effect भी डालती है हाला कि इसके काले होने के पीछे कई सारे reason हो सकते हैं जैसे की tanning बलकि कई बार गर्दन पर गंदगी भी जमी होती है यह भी वज़ा हो सकती है वहीं लोगों को लगता है कि गर्दन का काला पन हटाने के लिए ज़ादा मैनत करने की जरूरत होती है जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं है इस problem को दूर करने के लिए कुछ basic seed tips यानि की home remedies हम आपको बताने वाले हैं जिससे आपकी काली गर्दन एकदम साफ हो जाएगी तो बताते हैं कुछ home remedies जिने try करने पर कुछी दिनों में गर्दन चेहरे की तरह ही आपकी गोरी नजर आएगी इसके अलावा इस घरेलू उपाय को आप इस्तमाल करने के बाद काफी जादा अच्छा feel भी करेंगे वेल आपको क्या करना है तो बताते हैं गुलाब जल जो आप रोजाना कहीं न कहीं अपने लिए इस्तमाल करते ही होंगे तो कुछ female गुलाब जल टोनर की तरह यूज करते हैं इसलिए इसको नहाने के बाद आप cotton ball को जैसे आप face clean करते हैं और गर्दन पर दूल या कालापन नहीं जमेगा वहीं दूसरा तरीका है सेंधा नमक का इस्तमाल करना यानि कि एक scrub की तरह आप सेंधा नमक को यूज कर सकते हैं का जो रंग है वो निखर कर सामने आ जाएगा और एक और तरीका है दही और हल्दी का pack काले पंसे का छुटकारा पाना चाहते हैं तो दही और हल्दी का pack apply कीजे आप जिस तरीके से इसे अपनी चेहरे पर लगाते हैं उसी तरह से गर्दन के लिए भी इसे आप लगा सकते हैं काफी असरदार साबित हो सकता है इसके लिए आपको एक बाउल में दो चम्मच दही लेनी होगी डेक से डेर चम्मच हल्दी लेनी होगी और इसके mixture को आप गर्दन पर apply कीजे 20 मिनट तक इसे गर्दन पर ही छोड़ दीजे टाइम पूरा होने के बाद इसे clean कर लीजे तो आपको फर्क जरूर महसूस होगा और एक और तरीका आपको बता देते हैं वो है मौशराइजिंग करना संस्क्रीन लगाना बहुत ज़ादा जरूरी है चहरे की तरह आमें गर्दन का खयाल भी रखना होता है जिससे मौशराइज करना बहुत जरूरी है टाइम टू टाइम और साथी साथ क्योंकि आप धूप में निकलते हैं तो आप अपने चहरे का तो बहुत ध्यान रखते हैं लेकिन गर्दन का नहीं तो गर्दन पर संस्क्रीन जरूर लगाईए उससे आपको सन प्रोटेक्शन मिलेगा और अगर आप बहार नहीं जाते हैं और घर पर भी रहते हैं तो भी अपनी गर्दन को मौशराइज कीजिए और संस्क्रीन अप्लाइ करते रहें जिससे आपकी स्कीन नरिश रहेगे और कालापन नहीं होगा इस प्रॉब्लम से आपको छुटकारा जरूर मिल जाएगा तो देखा फ्रेंट्स आपने इस प्रॉब्लम का एक घरेलू उपाए ये जो तरीके हमने आपको बताए हैं आप इने घर पर अप्लाइ जरूर कीजिए क्योंकि आप नहाते भी हैं आप बहार भी जाते हैं तो ये ज़्यादा प्रॉब्लमाटिक नहीं है बहुत इजी सी टिप्स हैं आप रोजाना अप्लाइ कर सकते हैं और फिर देखेगा फर्क कि किस तरीके से काली गर्दन से हो जाएगी गोरी अगर वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा एन्बीटी लाइफ को सब्सक्राइब करें भी न और बेल आइकन को दबाए भी न बिल्कुल भी मत जाएगा